जिलाल पुसंक्या के सहकारी समीती में हुई आयोजित आमसफ़ा में अंश धारियों को लाभांश वित्रण किया गया जिसमें लगभग 500 खाथा धारकों में लगभग 1 लाख रुपए वित्रण किया गया दुर्ग के पुराना पसिस्टेंड में सिद जिलाल पसंख्या के बच्चत सहकारी साख समीती के वारशिक आमसभा में हुए आयोजित कायकरम के बाद बैंक से जोड़े अंशधारियों को शुकरवार को लाभांश वित्रन किया गया, जिसमें लगभग 500 से अधीक अंशधार में करीब एक लाख रुपए का वित्रन किया जाएगा, बता दे जिलाल पसंख्या के बच्चत सहकारी साख समझे दुरू की 24 वी वारशिक इस आमसभा में वारशिक प्रतिवेदन आई वियाए आकेचित वित्ती प्रत्तक, लेखा पत्रक, शुद्ध लाप का विभाजन, अनुमानित बजट सहीद अन्य विश्यों को लेकर रामसभा उलाई गए थी, जिसमें इस वर्ष बैंक द्वारा 5 प्रतिशत लाभांश दे जाने की घोशना की गई थी बैंक के अध्यक्ष रौफ कुरैशी, बैंक मैनेजर शिवास जी सहीत फाउंडर मेंबर हने भिंड सरा, शमसुद दिन धर्रानी, नदीम आजमी, बहदूर अलि धर्रानी की मौझूद्गी में अन्शधारियों को लाभांश का 5 प्रतिशत की राशी चेक के माध्यम से वि बैकार्ता के उद्देश को लेकि चल रही है और इसी तारतम में जो लाभ संस्था को प्राप्त हुए हैं 2023-2024 के बजट में वो लाभांश 5 प्रसंद की घोशना की गई थी जिसे आज हम शेयर होल्डरों को बाट रहे हैं और सारे शेयर होल्डर जो हैं यहां पर आए प्रिप्या लाभांश देनी की घोशना जो की है उसको परिणीत कर रहे हैं और उस परिपालन में हमारे जो सदस्य हैं वो बकाईदा शेयर खरीदते हैं और शेयर पे हम हर साल लाभांश देते हैं बचत साथ सहकारी समीती से फायदा यह होता है कि जिनोंने अंश शेयर खरीदा है उसमें 5% लाभांश जो मिलता है जो उनके सेविंग खाते में जमा होता है और एक तरीके से उनकी यह बचत भी हो जाती क्योंकि शेयर अधिकान संस्थाएं लाभांश देने की स्तिती में होती है तेकिन अल्ब संख्यक बचत साथ सहकारी संस्ता की यह खासियत है कि लगातार वो अंश डिविडेंट जो है वो देते वे आ रही है और यह इस विश्वशनीता को साबीत करता है कि अल्ब संख्यक बचत साथ सहकारी समयती निरंतर प्रगती के और है और यहां खाते झाल झाल झाल